सब्सक्राइब कीजिए Free Hindi Advice चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए। किसी व्यक्ति का धरती पर जन्म होने के साथ ही उसके कई रिश्तों का भी जन्म हो जाता है, जिन पर उस व्यक्ति का कोई अधिकार नहीं होता। हम जिस माता से जन्म लेते हैं उनके परिवार, रिश्तेदार, समाज सभी के साथ हमारा रिश्ता अपने आप ही जुड़ जाता है और यह रिश्ता हमारे जीवन पर्यंत हमारे साथ रहता है, जिसे हम अपनी स्वेच्छा से नहीं तोड़ सकते। यह रिश्ता अटूट होता है। इन ढेर सारे अटूट रिश्तों के अलावा एक रिश्ता ऐसा भी होता है जो हम अपनी पसंद, अपने व्यवहार और अपने अच्छे संबंधों से बनाते हैं। वह रिश्ता होता है दोस्ती या मित्रता का। अपने मित्रों का चुनाव हम स्वयं करते हैं और हम खुद ही इस रिश्ते को बनाते हैं और निभाते हैं। मित्रता का रिश्ता जीवन के सभी सुख दुख में हमारा साथ निभाता है और हमारे जीवन की कठिनाइयों में भी हमारी मदद करता है। लेकिन हमें अपने जीवन में किस प्रकार के मित्रों का चुनाव करना उचित होता है, इसके बारे में आचार्य चाणक्य ने अपने नीति शास्त्र में विस्तार पूर्वक जानकारी दी है। आचार्य के अनुसार उन व्यक्तियों से मित्रता का संबंध नहीं रखना चाहिए जिसमें ये पांच गुण ना हो। अपने परिवार का उचित ढंग से भरण पोषण ना करता हो। आचार्य चाणक्य का कथन है कि ऐसे व्यक्ति मित्रता के लायक नहीं होते जिनमें अपने परिवार के उचित प्रकार के देखभाल करने व भरण पोषण करने की योग्यता ना हो। जो व्यक्ति अपने अहंकार, आलस व कामचोरी की आदत की वजह से अपने परिवार का भरण पोषण ठीक प्रकार से ना करता हो और व्यर्थ की बैठकों और बकवास की बातों में अपना समय नष्ट करता हो, जो व्यक्ति किसी नशे की आदत की वजह से या अपने किसी बुरे शौक की वजह से अपने परिवार का पालन पोषण ठीक ढंग से ना करता हो, ऐसे व्यक्ति से मित्रता कभी नहीं करनी चाहिए। जिसे अपनी गलतियों का भय ना हो। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि ऐसे व्यक्तियों से भी मित्रता का संबंध कभी नहीं रखना चाहिए जिसे अपनी भूलों का कोई डर ना हो, जो गलती करने के बाद भी उसे मानता ना हो। ऐसे व्यक्ति किसी भी सामाजिक मान मर्यादा के नियमों से भी नहीं डरते और समाज में वृद्धजनों और विद्वानों का भी मान सम्मान नहीं करते और ना ही किसी नियम कानून के उल्लंघन का कोई भय उनके मन में होता है। ऐसे व्यक्ति की मित्रता आपके लिए सदैव कष्टदायक होती है, इसलिए ऐसे व्यक्तियों से दूर रहना ही उचित होता है। जिस व्यक्ति में शर्म ना हो। आचार्य चाणक्य के अनुसार हमें ऐसे व्यक्तियों से भी कभी मित्रता नहीं करनी चाहिए जिस व्यक्ति में कोई शर्म ना हो। ऐसा व्यक्ति जो लज्जाहीन होता है उसे किसी भी प्रकार के गलत कार्यों को करने में कोई संकोच नहीं होता और ना ही वह किसी नीच कर्मों को करने में शर्म महसूस करता है। ऐसे व्यक्ति की मित्रता से समाज में हमारा अपमान होता है और हमें भी अपयश का भागी बनना पड़ता है। इसलिए जिन व्यक्तियों में लज्जा का गुण ना हो, ऐसे व्यक्ति से संबंध ना रखना ही उचित होता है। जिसमें उदारता का अभाव हो। आचार्य कहते हैं कि हमें ऐसे व्यक्तियों से भी मित्रता का संबंध रखना उचित नहीं होता जो स्वभाव से उदार ना हो, जो स्वभाव से दयालु ना हो। ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के दुख और कष्टों का मजाक बनाता हो और आवश्यकता पड़ने पर किसी की सहायता ना करता हो, ऐसे व्यक्तियों से मित्रता का संबंध रखना हमारे लिए नुकसानदेह होता है। ऐसा व्यक्ति जिसमें उदारता का गुण ना हो, समय पड़ने पर हमारे किसी काम का नहीं होता है। इसलिए ऐसे व्यक्ति के साथ भी मित्रता का कोई संबंध नहीं रखना चाहिए।
जिसमें त्याग की भावना ना हो। इस अंतिम सूत्र में आचार्य कहते हैं कि किसी भी व्यक्ति की सही पहचान उसके त्याग करने की भावना से होती है। इसलिए हमें ऐसे व्यक्ति से मित्रता का संबंध रखना नहीं चाहिए जिसके अंदर त्याग की भावना ना हो, क्योंकि मित्रता के मजबूत संबंध के लिए त्याग की भावना का होना बहुत आवश्यक होता है। जो व्यक्ति दूसरों के लिए अपने सुखों का त्याग नहीं कर सकता, वह व्यक्ति मित्र होने के लायक नहीं है। इसमें हमें ऐसे व्यक्तियों से भी दूर रहना चाहिए जिनमें त्याग करने की क्षमता ना हो।
अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे website free Hindi advice dot com पर जरूर विजिट कीजिए, जिसमें वीडियो के साथ साथ टेक्स्ट में भी सब जानकारी उपलब्ध है। इसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, जो हंड्रेड परसेंट फ्री है। Thank you.